नमस्कार। योग विभाग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करता है। आज की योग की कक्षा में मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। आज की कक्षा में प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। उससे पहले कुछ नियमों की जानकारी आपको होनी चाहिए जिनका पालन आपको करना है। यह अभ्यास स्वच्छ व खुले वातावरण में ही किया जाए। वातावरण शांत हो तथा दूषित रहित हो, प्रदूषण किसी प्रकार का आसपास ना हो। अभ्यास काल प्रातःकाल में संभव ना हो तो आप शाम के समय सूर्यास्त के बाद भी अभ्यास कर सकते हैं। आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहे, इस बात का ध्यान रखें। प्रातःकाल में यदि आप अभ्यास कर रहे हैं तो अभ्यास काल के तुरंत बाद भोजन या स्नान ना करें। कम से कम आधे या एक घंटे का आप समय दें। तो आइए प्राणायाम की चर्चा करें। प्राणायाम प्राणों का विस्तार करने वाला। इस कक्षा में आप प्राणायाम का अभ्यास करेंगे, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स के साथ इनहेलेशन और एक्सहेलेशन का अभ्यास आप करेंगे। ध्यान रहे, चार बातें आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले पूरक अर्थात श्वास भरना, रेचक श्वास छोड़ना, कुंभक दो प्रकार से होगा, अंतः कुंभक श्वास को अंदर रोकना, बाह्य कुंभक श्वास को बाहर रोकना। इन्हीं के साथ हम अभ्यास प्रारंभ करेंगे। अभ्यास में सबसे पहला है उज्जायी प्राणायाम। दो प्राणायाम को हम लेंगे, दूसरा प्राणायाम है आपका शीतली प्राणायाम। तो आइए इनकी विधि, इनकी सावधानी व इनके लाभों को ध्यान में रखते हुए अभ्यास प्रारंभ करें। तो आइए पहला अभ्यास उज्जायी प्राणायाम का करेंगे। प्राणायाम करने के लिए किसी भी ध्यानात्मक आसन की स्थिति में आ जाएं, जिसमें आप लंबे समय तक बैठ सकते हैं। आपको कोई असहजता ना हो, कठिनाई ना हो। शारीरिक रूप से आप रिलैक्स रहें, ज़्यादा प्रेशर ना हो। आंखें सहजतापूर्वक बंद, कमर गर्दन सीधी रहे पूरे अभ्यास के दौरान। दोनों हाथ घुटनों के ऊपर चिन्ह मुद्रा में। उज्जायी प्राणायाम करते हुए आपको दोनों नासिका से श्वास भरनी है। करने से पूर्व यह बात जानें कि श्वास किस प्रकार आपको लेनी व छोड़नी है। श्वास भरते हुए आपको श्वास मुंह में भरनी है। मुंह से होते हुए कंठ को संकुचित करते हुए आपको हृदय क्षेत्र तक वायु को महसूस करना है।
कंठ का संकुचन करते हुए जब आप वायु को अंदर खींचेंगे तो स्नोरिंग साउंड बच्चे के खर्राटे की जैसी आवाज़, धीमी सी आवाज़ आएगी और उसी प्रकार आपको श्वास छोड़नी भी है। एक बार अभ्यास करके देखेंगे। वायु को मुँह में भरते हुए, कंठ का संकुचन करते हुए पूरक करेंगे। उसे हृदय क्षेत्र तक महसूस करना है। हल्के से बच्चे के खर्राटे के समान आवाज़ आएगी। हृदय क्षेत्र तक संकुचन व वायु को महसूस करें। पुनः श्वास छोड़ते हुए उसी प्रकार से कंठ का संकुचन करते हुए हृदय क्षेत्र तक वायु का रेचक करें। यह अभ्यास जारी करेंगे। दो से तीन चक्र अभ्यास को करेंगे। ध्यान रहे, जब आप श्वास ले रहे हैं, आपको श्वास बहुत ज़्यादा आवाज़ के साथ नहीं लेनी है। वह इस प्रकार से रहे कि केवल आपके समीप बैठा व्यक्ति ही उस स्नोरिंग साउंड को सुन सके। श्वास भरने के बाद श्वास को भीतर ही रोकें। अंतः कुंभक। प्रारंभिक अवस्था में अंतः कुंभक संभव ना हो तो सामान्य श्वास प्रश्वास आप रखेंगे। पुनः श्वास छोड़ते हुए हृदय प्रदेश कंठ का संकुचन करते हुए उसी ध्वनि के साथ रेचक करेंगे। अंतिम चक्र पूरा करेंगे। ध्यान रहे अभ्यास के दौरान आपको वायु को अपने मुँह के अंदर महसूस करना है। कंठ का संकुचन करते हुए कंठ का छेद छोटा हो जाए, उस प्रकार वायु को अंदर खींचना है। हृदय प्रदेश तक महसूस करना है। श्वास भरते हुए स्नोरिंग साउंड आएगी। थोड़ा सा प्रेशर आपको महसूस होगा। पुनः यथासंभव श्वास भीतर रोकनी है। वह धीरे से उसी प्रकार से रेचक आपको करना है।
ध्यान रहे, पूरे अभ्यास के दौरान ज़्यादा तनाव न लें। यदि अभ्यास करने में कठिनाई हो रही है तो प्रारंभिक अवस्था में आप केवल श्वास लेते हुए कंठ का संकुचन करें। अभ्यस्त होने के बाद आप इस अभ्यास तक आएँ। धीरे से अभ्यास को विराम देंगे। अभ्यस्त होने के बाद आप धीरे-धीरे अभ्यास का स्तर बढ़ा सकते हैं, जिसमें आपको बंधों का अभ्यास करना है। किस प्रकार से करना है एक बार आप देखेंगे। उसमें आपको अंतः कुंभक व बाह्य कुंभक का अभ्यास करना है। एक चक्र कुंभक के साथ व बंधों के साथ। श्वास भरते हुए वायु को मुंह से कंठ का संकुचन करते हुए हृदय क्षेत्र तक महसूस करें। स्नोरिंग साउंड के साथ हल्की सी ध्वनि। श्वास को भीतर ही रोकें। मूल बंद लगाएं, मूलाधार प्रदेश का संकुचन। जालंधर बंद लगाएं। चिबुक को छाती में लगाते हुए कंठ प्रदेश को पूरे तरीके से संकुचित करें, जिससे श्वास बाहर या अंदर ना जाए। यथासंभव बंद लगाकर अंतः कुंभक करके श्वास को भीतर ही रोकें। धीरे से वापस आने का तरीका, मूल बंद रिलीज करें, जालंधर बंद हटाते हुए गर्दन सामने। पुनः श्वास छोड़ते हुए कंठ प्रदेश का संकुचन करें। स्नोरिंग साउंड के साथ धीरे से श्वास छोड़ते हुए आप चाहें तो आप बाह्य कुंभक के साथ भी बंधों का उपयोग कर सकते हैं। तो आइए उज्जायी प्राणायाम करने के बाद इसके लाभों को जानें। इसका विशेष प्रभाव तंत्रिका तंत्र पर पड़ता है। यह शांति प्रदान करता है वह अनिद्रा को दूर करता है। यह अभ्यास धातु दोष को भी दूर करता है। उच्च रक्तचाप के रोगियों के लिए यह अभ्यास लाभकारी होता है। अभ्यास करते हुए कुछ सावधानियां हमें ध्यान में रखनी है। अंतर्मुखी स्वभाव के व्यक्तियों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। हृदय रोगियों को भी यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। ध्यान रहे, प्राणायाम के अभ्यास के बाद उसके प्रभावों को महसूस करें। पूरी सजगता श्वास प्रश्वास पर, श्वास प्रक्रिया में हो रहे प्रभाव परिवर्तनों को महसूस करें।
इसी के साथ शारीरिक व मानसिक रूप से अगले अभ्यास के लिए तैयार रहें। अगला अभ्यास शीतली प्राणायाम का है। शीतली नाम से ही प्रतीत होता है, जिसके शीतल प्रभाव होते हैं, वह शीतली प्राणायाम। इसी अवस्था में शीतली प्राणायाम के लिए सबसे पहले जीभ को बाहर निकालते हुए आपको रोल बनाना है। फोल्ड करते हुए इस प्रकार से आप करें कि वह गोलाकार शेप में आ जाए। इस प्रकार से आपको जीभ द्वारा श्वास भरनी है। वायु का पान करते हुए धीरे से जीभ को अंदर करें, मुंह बंद करते हुए। अंतः कुंभक व धीरे से दोनों नासिका द्वारा रेचक करें। यह अभ्यास पुनः करेंगे दो से तीन बार। पुनः पूरक करते हुए जीभ को बाहर निकालना है, उसे घुमाते हुए गोलाकार शेप में बनाते हुए श्वास भरते हुए मुंह को बंद करेंगे व पुनः दोनों नासिका द्वारा रेचक आपको करना है। अंतिम चक्र शीतली प्राणायाम का पूरा करेंगे। जीभ से वायु का पान करते हुए आप मुंह से लेकर कंठ तक, हृदय तक शीतलता महसूस करेंगे। ध्यान रहे, पूरक जीभ को रोल करते हुए करें, परंतु रेचक सामान्य रहेगा। अभ्यास को विराम देंगे। प्रारंभिक अवस्था में इसी प्रकार से आपको अभ्यास करना चाहिए। वह धीरे-धीरे अभ्यस्त होने के बाद आप पूरक के बाद अंतः कुंभक लगा सकते हैं। वह धीरे से रेचक करेंगे। इस प्रकार से पूरक रेचक करने के बीच में कुंभक, अंतः कुंभक व अभ्यास दृढ़ होने के बाद बाह्य कुंभक व बंधों का अभ्यास करते हैं। तो आइए एक चक्र जाने किस प्रकार से आपको करना है अंतः कुंभक व बाह्य कुंभक के साथ। पुनः जीभ को बाहर निकालते हुए गोलाकार आकृति में लेकर आए, घुमाते हुए इस प्रकार से श्वास को भीतर भरें।
मुंह से श्वास भरने के बाद मुंह को बंद करें। अंतः कुंभक श्वास भीतर रोकें। मूल बंद, मूलाधार प्रदेश का संकुचन, जालंधर बंद, कंठ प्रदेश का संकुचन। कंठ को इस प्रकार से आपको रखना है कि आपकी ठुड्डी आपके चेस्ट के साथ लग सके, वह वायु अंदर बाहर ना जाए। यथासंभव इस स्थिति में रुकें। असहजता महसूस होने के पश्चात वापस आएंगे। धीरे से मूल बंद व जालंधर बंद हटाते हुए पुनः दोनों नासिका द्वारा श्वास छोड़ेंगे। यदि आप सहज महसूस कर रहे हैं, क्षमता अनुसार पुनः बाह्य कुंभक में भी आप बंधों का अभ्यास कर सकते हैं। तो आइए धीरे-धीरे आपको इस प्रकार से अभ्यास करना है। आपने यह जाना। इसके लाभों की चर्चा करते हैं। यह अभ्यास मानसिक व भावनात्मक उत्तेजना को शांत करता है, शरीर में प्राण के प्रवाह को बढ़ाता है। इस अभ्यास से मांसपेशियां शिथिल होती हैं। यह मानसिक रूप से शांति प्रदान करता है। उच्च रक्तचाप व पेट में अम्ल की समस्या में यह सहायक क्रिया है। इसके साथ साथ कुछ सावधानियां आपको ध्यान में रखनी है कि किन व्यक्तियों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए या फिर सावधानी पूर्वक करना चाहिए। निम्न रक्तचाप, श्वसन संबंधी रोगों में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। सर्दियों में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यह शरीर में शीतलता प्रदान करता है। जिन्हें लंबे समय से कब्ज है वे भी इसका अभ्यास सावधानी पूर्वक करें या किसी कुशल योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही करें। तो आइए इन बातों को ध्यान में रखते हुए हम इनका अभ्यास करेंगे। अभ्यास के प्रभावों को अपने शारीरिक व मानसिक स्तर पर महसूस करें। आप शारीरिक व मानसिक रूप से शांत, प्रसन्न महसूस कर रहे हैं। पूरे शरीर में ऊर्जा का संचार। इसी के साथ श्वास प्रश्वास के प्रति सजग बनते हुए धीरे से चिन्ह मुद्रा को रिलीज करें। दोनों हाथों को आपस में मिलाएं। तेजी के साथ रब करते हुए हथेलियों को गर्म करें। ऊर्जा उत्पन्न करते हुए आंखों पर लगाएं, चेहरे पर लगाएं, संभवतः पूरे शरीर पर लगा सकते हैं।
व पुनः आंखें ना खोलें, हथेलियों को रब करें। रब करते हुए, हथेलियां गर्म करते हुए आंखों के ऊपर रखें। धीरे से अपनी आंखें खोलें। हाथों को हटाते हुए नीचे की ओर देखेंगे। धीरे से सामने की ओर देखते हुए पद्मासन रिलीज करेंगे। सामान्य स्थिति में आएंगे। दंडासन की स्थिति में दोनों पैरों को सामने फैलाते हुए पैरों में हल्की दूरी रखें, पैरों को ढीला छोड़ें। दोनों हाथों को कमर के पीछे रखें। शरीर बिल्कुल ढीला, गर्दन ढीली, आंखें सहजता पूर्वक बंद।